हाय एवरीवन, कैसे हैं आप सब? तो मैं हूँ पायल और आप सबका स्वागत है मेरी किचन में। कुछ दिन पहले मैंने एक शॉर्ट डाला था ब्रेकफास्ट का, जिसमें मैंने सेट डोसा विथ पोड़ी सर्व किया था। तो आज की जो रेसिपी है वो उसी पोड़ी की है। तो चलिए बिना किसी देरी के साउथ इंडियन स्टाइल में पोड़ी की रेसिपी देख लेते हैं। पोड़ी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है दो टेबलस्पून चना दाल, दो टेबलस्पून उड़द दाल, एक टेबलस्पून सफ़ेद तिल, आधी टीस्पून मैंने लिया है ज़ीरा, एक बड़ी कली लहसुन की ली है, दस से बारह दाने मैंने काली मिर्च के लिए हैं, करी पत्ता, नमक स्वाद अनुसार और दो तरह की लाल मिर्च का यूज़ किया है, जिसमें मैंने तीन से चार कश्मीरी लाल मिर्च ली है और तीन से चार ही मैंने तीखी वाली लाल मिर्च का यूज़ किया है। आप मिर्च का अनुपात अपने हिसाब से कम या ज़्यादा रख सकते हैं। तो सबसे पहले हम दालों को भून लेंगे। ध्यान रखें, जब भी आप किसी चीज़ को ड्राई रोस्ट करें तो फ्लेम बिल्कुल लो पर रखें और फिर उसे ड्राई रोस्ट करें। ड्राई रोस्ट करने के मुख्य तीन कारण होता है। पहला, इसका मॉइस्चर हटाना, दूसरा, इसका जो नेचुरल ऑयल है वो रिलीज़ होगा और तीसरा, जो भी चीज़ आप ड्राई रोस्ट करके बनाते हैं उसकी शेल्फ लाइफ अपने आप ही बढ़ जाती है। तो एक से डेढ़ मिनट बाद ही अच्छी से हमारी दालें रोस्ट हो चुकी थी, तो मैंने इसमें डाल दिए हमारे बाकी के सभी इंग्रेडिएंट और इसे भी हम अच्छे से रोस्ट करेंगे। इसे हमें तब तक रोस्ट करना है जब तक कि करी पत्ता और लाल मिर्च अच्छे से क्रिस्पी ना हो जाए। इस प्रोसेस के समय आपको करची को बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है, बिल्कुल लगातार चलाते रहना है और इसमें शायद तीन से पाँच मिनट का समय लग सकता है। तो तीन मिनट हो चुके हैं, करी पत्ता अच्छे से क्रिस्पी हो चुके हैं, लेकिन लाल मिर्च पे कुछ कसर बाकी है, तो हम इसे एक से डेढ़ मिनट और भुनेंगे। टोटल इस मसाले को भूनते हुए पाँच मिनट हो चुके हैं और इसे मैंने अच्छे से ठंडा कर लिया था और अब हम इसे मिक्सी के जार में डालेंगे। ध्यान रखें गर्मा गर्म मसाले को ना डालें, पूरे अच्छे से भुनने के बाद इसे ठंडा करके ही पीसें। और लीजिए बनकर तैयार है हमारी पोड़ी या Gun powder. आंध्रा में इसे Gun powder कहते हैं और बाकी मैं कर्नाटका में रहती थी तो मुझे पता है इसे पोड़ी कहते हैं। पोड़ी बहुत तरीके से बनाई जाती है, लेकिन ये जो पोड़ी की रेसिपी मैंने आप सबके साथ शेयर करी है ये बेसिक पोड़ी है, ये आप बहुत ही इजीली बना सकते हैं और इसे सर्व कर सकते हैं आप गर्मा गर्म चावल के साथ, इडली के साथ, तट्टे इडली से डोसा, प्लेन डोसा, मसाला डोसा, किसी भी तरीके के साउथ इंडियन क्विजीन के साथ। बस सर्व करते वक्त आपको एक बात का ध्यान रखना है कि पिघला हुआ घी ज़रूर डालें, इससे इसका स्वाद दोगुना हो जाता है। तो आई होप आपको आज की रेसिपी अच्छी लगी है। अगर रेसिपी अच्छी लगी है तो do like, share and subscribe to my channel.